वर जैसा कि आप लोग को पता है कि हमारे चैनल ट्रांस्पोर्ट गुरुजी यू-टूब पे लोजिश्टिक और ट्रांस्पोर्टेशन का भी नेश्या चैनल है जहाँ पे आपको हमेशा कुछ नहीं बाते बताता हूं दोस्तों आज का वीडियो है वह है आपके ट्रांस्पोर्ट बीजनस के बाड़े में जो साइद से आपने बिजनस को करते समय आप बिजनस जब आप स्टार्ट करने से पहले इसके बाड़े में आपने ज्यादा नहीं सोचाओगा जनरली अगर इसके बाड़े में आप सोचते हो जो पॉइंट में आज आप लोग साथ सेड करने वाला हूँ तो आपका जो बिजनस है वो टू एक्स त्री एक्स टाइम जो है ग्रो करना स्टार्ट कर देता है इसके बाड़े में दोस्तों आपको जानकारी लोजिस्टिक इं में आप लोगों के साथ सेयर कर रहा हूं दोस्तों यह जनकारी है किसी भी तरह के ट्रांस्पोर्टिशन लोजिस्टिक करने वाले बिजनस वालों के लिए या फिर जो किसी कंपनी में सेल्स का काम देखते हैं उन लोगों के लिए यह वीडियो बहुत ज्यादा क्ष्टमर रिटेंशन जो कि आप लोजिस्टिक इंडस्ट्री में बड़े वड़े कंपनियों आप सुन सकते हैं जो छोटे चोटे प्लेयों होते हैं वह इस पर जादा ध्यार नहीं देते हैं और इसका सबसे वड़ा इफेक्ट प्रता है उनके बिजनस के उपर क्यून का बिजनेस जो है जिस स्पीड से ग्रो करना चाहिए उस स्पीड से ग्रो नहीं कर पाता है कस्टमर रिटेंशन होता क्या है दोस्तों सुनने में तो आप समझ गये होगी कस्टमर रिटेंशन होता क्या है अगर आपका बिजनस किसी कस्टमर के साथ, अगर आपने सो कस्टमर पकड़ा है, सो में से आपका बिजनस सतर कस्टमर के साथ continue चल रहा है, तो इसका मतलब है कि आपके कमपनी का कस्टमर रिटेंशन बहुत अच्छा है. एक्जामपल के लिए हम बताते हैं कि कोई राम रहिंट ट्रांसपोर्ट करके एक बंद ट्रांसपोर्ट कमपनी है, और वो पिछले एक साल में सो नए कमपनियों से लोड उठाया है, बट आज के डेट में वो सिर्फ 20, उसमें उस सो में से सी 20 कमपनी को ट्रक प्रवाइड कर होगा और उससे फाइदे क्या होते दोस्तों आज हम इसके वाड़े में जनकाड़ी आप लोग साथ सेर्फ करने वाले हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, कस्टमर का क्या रोल होता है, दोस्तों अगर आपको कोई नया बिजनस पकरना है, तो उस नय बिजनस को लेने के लिए आपका कोई न कोई कोश्ट उहां पर लगता है, चाहे आपका टाइम हो, चाहे पैसा हो, चाहे आपका इंपलाई की सेलरी हो, चाहे किसी तरह का कोई इंसेंटिव हो, यह हर चीज जो है आपके बिजनस के लिए एक वेल्यू क्रेट करता है, और जब आपका वही कुलाने के लिए वह पूरा का पूरा वेस्ट हो जाता है तो इसको बनाया कैसे जाए ताकि वह जो कस्टमर है जो आपके पास दो-चारवाल मैटरियल ट्रक ले करके बिजनस करना बंद कर दिया है तो उस पर आपको ध्यान देना चाहिए ध्यान देने के लिए किन-किन चीज चीजों को ले करके आपसे जुरा रह सकता है अगर वह चीजे उसको आपसे नहीं मिलता है तो वह पॉसिविलिटी है कि आपसे डाइवर्ट हो करके किसी और के पास चला जाएगा सबसे पहला है दोस्तों इस इंडश्ट्री का रेट जो ट्रक आप देड़ है किसी को उसके लिए आप कितना भाड़ा उससे ले रहा हो यह इस इंडश्ट्री में सबसे ज़्यादा महत्तों सबसे ज़्यादा वेल्यू की रेट करता है अगर आपका रेट सही नहीं है बंदा आपसे दो बार तीन बार चार बार ट्रक जरूर लगवा लेगा अगर उसको मार्केट मे मिला वो आपके साथ बिजनस बंद कर देगा आप लोगों ने भी एक्सपरियंस किया होगा जो आज के रेट में ट्रांस्पोर्टेशन बिजनस का काम कर रहे हैं दूसरा है दोस्तों सर्विस इस इंडश्ट्री में सर्विस का भी बहुँ जादा वेल्यू है अगर आप सर प्रवाइट करवाईए जहां पहुंचना है ट्राक उहां पर टैमली उनको पहुंचाए यह दो चीजे तो होनी ही होनी चाहिए इसके बाद आता है दोस्तों कम्यूनिकेशन अगर किसी कस्टमर के साथ आप बीनस कर रहे हैं तो चाहें जो कंडिशन सो जो रीजन होकर ट्र सब्सक्राइब कर चाहिए सब्सक्राइब कर आपका कश्टमर के साथ जूड़ा रहे हैं और वो इस चीज को समझ सकें कि एक्चवल में प्रोबलम है और इस एक्च्वल प्रोबलम के करन सकते हैं आपका जो truck जो पहुंचने का time है उस time पे truck नहीं पहुंच पाएगा इसके अलावे दोस्तो आज के date है मेरे बहुत सारे customers चाहते हैं trekking on time trekking तो on time trekking देने का बे बच्था जरूड कीजिए on time trekking देने के लिए किया क्या कर सकते है सबसे पहला तो जो ट्रेडेशनल तरीका है दोस्तो फोन पे ड्राइवर से बात करके आप कस्टमर को बता सकते हैं कि आपके आपका ट्रक जो है आज के टाइम पे और अभी के टाइम पे कहां पे है दूसरा तरीका है दोस्तो GPS जहां से कि आपको पता चलता है कि आपका ट्रक कर सकते और वह जो कॉइसर कर सकते हैं इसके अलावे ढूस्तों मोईल आप के धूरू उसके GPS के तुरू किसी ट्रक को करना तो यहां से भी अपने ट्रक करके उसकी जनकारी च़ंपर को दे सकते हैं इसके अलावे आता है दोस्तों बहुत सारे चीजे जैसे कि POD कलेक्शन से रिलेटेड, बिल्लिंग से रिलेटेड, पैमेंट से रिलेटेड जहां पे कि आपको अपने कस्टमर के साथ पुलाइट रहना है, सही तरीके से बात करना है, प्यार से मोहबत से उसके साथ बिजनस क करना है, तो आपको अपनाने ही पड़ेंगे, अगर यह आप नहीं अपनाते हो, तो मैंने आपको जो स्टार्टिंग में बताया था कि किसी कस्टमर को एकुराइड करने के लिए, आपका वैल्यू जो लगता है, वो पूरा का पूरा वेश्ट हो जाता है, अगर कोई कस्ट और या थाड़ा customer आप continue बना के दखिये जिससे कि आपका जो भिजनास है वो धीरे-धीरे करके बड़ता रहे आपको बार वार नए customer क crash आप कॉल करता है अग कुछ दिंद जीजे दोस्तों यहीं किसी बीजनस के लिए या फिर उसको लॉसमे improvement बनाता है तो दोस्तों ध्यान रखिए कि अगर आप logistic industry चला रहा है या फिर transportation industry चला रहा है तो यह साड़े चीजे जो है आपको जरूर करना चाहिए ताकि आपके customer के साथ relation better हो सके इसके अलावे आप survey करबाई है customer के साथ उनके पास किसी बंदे को इसे बंदे को भेजिए जो कि आपक आपके company के साथ काम करके उनका experience कैसे रहा है वह से पुछ सके वहां से भी आपको कुछ चीजे निकल के सामने आ सकती है कि उनको problems क्या और create होता है कि क्या चीज आप उनके लिए better कर सकते हैं और जब वह साड़ी चीजे आप धिरे-धिरे add करते हैं तो यही जो चीजे है यह आपके customer के retention को बढ़ाता है मतलब कि इस साल आपने 100 customer पकड़ा और 70 customer आपके साथ business continue कर रहा है पूरे साल तक में तो next year आप 50 customer और जोड़ो 70 यह है 50 हो सकता है कि उसमें से 10 customer यह 20 customer और हट जाए तो भी आपके पास number of customer बढ़ते जाएंगे और यह जो number of customer जैसे से आपका दो होता जाएगा तो दोस्तों इस पर लोग वर्ट किजिए कहीं भी कोई प्रोब्लम होता है तो आप मुझे comment में पूछ सकते हैं सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों हमारे चैनल को क्योंकि हमारे चैनल पर आपको मिलता है हमेसा नए नए जानकारी नए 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 solutions जो आपको और कहीं भी नहीं मिल पाता है बिजनस करके या फिर किसी के साथ discussion करके तो दोस्तों आज के लिए था इतना हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में फिर सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए धन्यवाद